छात्रों, आज हम लोग सीखेंगे oxford junior english translation की exercise 28 का सॉल्यूशन करना। और जैसे कि पता है आप लोग को, ये चैप्टर 4 से है, use of a an and the. तो ये जो है इसमें सभी मिला हुआ है, देख रहे हैं थे भी है, आप एक कवि थे, वह एक बूढ़ा आदमी था, तुम एक तेज विद्यार्थी थे, यानी वाज वेयर पर भी है, आगे जो है गागे गी पर है, ठीक है, यानी कि शैल बी और will be पर भी है, और आगे जो है अ एन एंड द पर भी है लास्ट में। तो ये सभी से मिला हुआ है और पीछे हम कई video में इसकी चर्चा कर चुके हैं, तो वहाँ से आप ट्रिक देख सकते हैं। तो आप एक कवि थे, इसे आप कैसे बनाइएगा, यू, और यू के साथ क्या करना है हमको, वेयर का प्रयोग करना है। यू वेयर अ पोएट, क्या लिखिएगा, यू, यू वेयर, यू के साथ वेयर लगाते हैं, ठीक है, यू वेयर अ पोएट, आप एक कवि थे। वह एक बूढ़ा आदमी था, तो वह यहाँ पे आप ही प्रयोग कर सकते हैं, वह पुरुष के लिए ही वाज ओल्ड होगा, ठीक है, तो एन लगेगा, he was an old man, वह एक बूढ़ा आदमी था। तुम एक तेज विद्यार्थी थे, लिखिए यू, यू के साथ वेयर लगाना है, यू वेयर एक तेज विद्यार्थी यानी इंटेलिजेंट, तो एन लगेगा, एन इंटेलिजेंट, इंटेलिजेंट और स्टूडेंट लिखिए, स्टूडेंट। आप एक अफसर थे, लिखिए यू, यू के साथ वेयर लगाना है, यू वेयर और ऑफिसर यानी अफसर ऑफिसर होगा, ठीक है, तो एन लगाइए, an officer, you were an officer. आप एक ईमानदार अफसर थे, लिखिए यू, यू के साथ वेयर लगाइए, यू वेयर एन ईमानदार यानी ऑनेस्ट, तो एन लगेगा, ठीक है, एन लगा दिए, ऑनेस्ट लिखिए, H O N E S T, honest क्या है, ऑफिसर, यानी कि ऑफिसर लिखिए यहाँ पे। वह एक बेईमान ऑफिसर था, वह के लिए यहाँ पे लिखिए ही, ठीक है, ही और था है तो वाज लिखिए, ही वाज, ही वाज ऑफिसर होगा और बेईमान है तो डिसऑनेस्ट और लगेगा, ठीक है, और डिसऑनेस्ट एस है, ठीक है, डिसऑनेस्ट ऑफिसर, ऑफिसर लिखिए। सीता एक तेज लड़की थी, लिखिए सीता थी है तो वाज, सीता वाज, तेज का होता है इंटेलिजेंट तो एन लगेगा, ठीक है, Sita was an intelligent इंटेलिजेंट लड़की है, गर्ल लिखिए, गर्ल यहाँ लिख दीजिए गर्ल। तुम एक आदर्श छात्र थे, तुम एक आदर्श छात्र थे तो यू लिखिए और यू के साथ क्या लगाना है, वेयर, यू वेयर, आदर्श यानी आइडियल, एन लगेगा, एन आइडियल, आइडियल छात्र स्टूडेंट। मैं एक कलाकार था, लिखिए आई, आई, आई के साथ वाज लगाना है, आई वाज, कलाकार यानी आर्टिस्ट, तो एन लगेगा, आई वाज एन आर्टिस्ट। तुम एक मूर्ख कलाकार थे, लिखिए यू, यू के साथ वेयर लगाना है, यू वेयर मूर्ख यानी फुलिश, ठीक है, या स्टूपिड, तो अ लगेगा, ठीक है, अ फुलिश, फुलिश आर्टिस्ट। वह एक बहुत ईमानदार आदमी था, वह यानी ही, यहाँ पे ही लिखिए, पुरुष के लिए है और था है तो वाज, ही वाज बहुत ईमानदार यानी वेरी, अ लगाइए, he was a very very honest, honest man. वे एक महान आदमी बनेंगे, देखिए बनेंगे तो शैल बी और will be का प्रयोग करेंगे, ठीक है। वे, तो ये जो है वे, ये सिंगुलर है, ही का प्रयोग कीजिए यहाँ पे, ही, और ही के साथ क्या लगाना है, शैल बी या will be, तो will be, he will be, he will be a great, a great man. वे एक महान आदमी बनेंगे, he will be a great man. मैं एक ईमानदार आदमी बनूंगा, लिखिए आई, और आई के साथ शैल भी लगाना है, आई शैल बी एक ईमानदार आदमी यानी ऑनेस्ट मैन, तो यहाँ पे एन लगेगा, ठीक है, an, I shall be an honest, honest man. देखिए शैल बी केवल आई और वी के साथ लगता है, बाकी सभी के साथ will be लगाइए। लड़के तैयार थे, देखिए लड़के तैयार थे, ये जो है प्लूरल कॉमन नाउन है, तो यहाँ पे हमको द प्रयोग करना है या नहीं करना है, चूंकि ये निश्चित है, निश्चित है कि लड़के तैयार थे, निश्चित है, इसलिए हमें यहाँ पे द का प्रयोग करना है। लिखिए द, द, द लड़के यानी boys, the boys, the boys और थे है वेयर लगाइए, द बॉयज वेयर रेडी, लड़के तैयार थे। घोड़े अच्छे थे, सेम वही, लिखिए द, लिखिए द, द हॉर्सेज, हॉर्सेज थे है वेयर, वेयर अच्छे यानी good, the horses were good. कुर्सी नई थी, लिखिए द, निश्चित कुर्सी है, the chair, the chair was new. ये सिंगुलर कॉमन नाउन भी है। घड़ियाँ पुरानी थी, घड़ियाँ पुरानी थी प्लूरल है, लेकिन ये जो है निश्चित है, ठीक है, तो द का प्रयोग कीजिए, लिखिए the, the watches, watches were old, घड़ियाँ पुरानी थी। लड़का लंबा था, लिखिए the boy was, the boy was tall, लड़का लंबा था। सोना अच्छा था, ये जो है अनकाउंटेबल नाउन है, लेकिन ये निश्चित है इसलिए द का प्रयोग होगा। लिखिए द, द सोना यानी गोल्ड, गोल्ड वाज गुड, सोना अच्छा था, द गोल्ड वाज गुड। पानी बहुत ठंडा था, लिखिए द वाटर वाज बहुत यानी वेरी, वेरी ठंडा, कोल्ड, सी है ये, ठीक है, सी ओ एल डी कोल्ड। बच्चे नटखट थे, बच्चे नटखट थे, लिखिए the, the children, children were naughty, बच्चे नटखट थे।